हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है अपना डिजाइन चैनल में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कौन सा screen recording software का यूज़ करता हूं अपने वीडियोस के लिए। बहुत सारे ऐसे हमारे दोस्त थे जो पूछ रहे थे कि आप कौन सा screen recording software यूज़ करते हैं अपने वीडियो के लिए, क्योंकि उसमें जो क्वालिटी आता है काफ़ी अच्छा आता है और जूमिंग सिस्टम काफ़ी अच्छा है। तो यदि आप वीडियो यूट्यूब पर डालने के स्टार्ट किए हैं और आप स्क्रीन रिकॉर्ड करते हैं तो आपको चलिए बताता हूं कि screen recording के लिए क्या-क्या ज़रूरत होता है, कौन सा software मैं यूज़ करता हूं और आप इसको, आप इसको किस तरह से यूज में ला सकते हैं। तो चलिए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए कि जो माइक लगा हुआ है नॉर्मल screen recording के लिए आपको चाहे तो मोबाइल हो या फिर पीसी हो, मोबाइल में तो ऑलरेडी screen recording दिया होता है आज के डेट में। हाँ, यदि पीसी हो या फिर लैपटॉप हो, आपको एक अलग से माइक लेना पड़ेगा। बोया के ले लीजिए और भी बहुत सारी कंपनियां हैं, माइक ले लीजिए, लेकिन आपको ये माइक लगभग हज़ार के अंदर में मिल जाता है, छः सौ, सात सौ, आठ सौ, अलग अलग जगह पे अलग अलग प्राइजेस है इसके। तो इस तरह के आपको माइक मिल जाएगा, जो इससे मैं अभी रिकॉर्ड भी कर रहा हूँ। तो आप इसे कॉलर माइक लगा सकते हैं। तो एक माइक की ज़रूरत होता है और कुछ भी ज़रूरत नहीं होता, बस आपको एक डेस्कटॉप चाहिए बढ़िया सा, जिसका प्रोसेसर अच्छा हो, और एक software चाहिए। तो चलिए आपको डेस्कटॉप बताता हूँ कि मैं कौन सा software यूज़ करता हूँ और किसका क्या फ़ायदा है।
फ्रेंड्स, यदि बात करें screen recording software का, तो पिछले मैं चार पाँच सालों से camtasia software का यूज़ कर रहा हूँ, इसके अलग अलग वर्जन का screen recording करने के लिए। मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में कि इसका फ़ायदा क्या है, आखिर मैं क्यों यूज़ करता हूँ camtasia software को। आप हमारे पुराने वीडियो भी देखेंगे तो उसमें आपको डिटेल मिल जाएगा कि मैं camtasia का ही इस्तेमाल किया हूँ। तो इसमें screen recording करने के लिए बहुत ही सिंपल है। screen recording पे जाइए फ्रेंड्स, क्लिक कर लीजिए। साथ में आपको यहाँ पर एक विंडो मिल जाएगा, इसमें आपको माइक वगैरह सेट करने के लिए, साइज़ वगैरह सेट करने के लिए, सब कुछ करने के लिए ऑप्शन मिल जाता है। अभी यहाँ पर इसलिए शो नहीं कर रहा है क्योंकि मैं खुद इससे रिकॉर्ड कर रहा हूँ। जैसे ही आप इसको स्टॉप करेंगे तो ऑटोमेटिक मिक्सिंग में चला जाता है। उससे पहले मैं आपको थोड़ा सा डेमो दिखाता हूँ। जैसे कि वर्ड है, वर्ड में मान लीजिए कि मैं इंसर्ट पे जाता हूँ और कोई शेप्स यहाँ पर ड्रा करता हूँ, तो इस तरह से शेप ड्रा किया, ठीक है। एक और शेप्स यहाँ पर इस तरह से ड्रा किया और, और भी शेप्स मैंने यहाँ पे ड्रा किया, ठीक है, ओके। मैं क्लिक करके दो चार जगह दिखाता हूँ आपको बस। अब हम इस software को मिनिमाइज़ कर देते हैं। अब हम क्या करते हैं, स्टॉप कर देते हैं। फ्रेंड्स, जैसे ही हमने screen recording software को स्टॉप किया, बंद किया, वैसे ही आप देख सकते हैं कि यहाँ पर टाइमलाइन में पूरा डिटेल आ गया जो भी हम हम भी रिकॉर्ड किए हैं, स्क्रीन रिकॉर्ड किए हैं। अब इसका फ़ायदा क्या है, दो तीन फ़ायदा आपको बताता हूँ जिसके कारण मैं इसे यूज़ करता हूँ। सबसे पहला बेनिफिट ये है कि हम जहाँ भी माउस को क्लिक किए हैं फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि जहाँ भी हमने माउस को क्लिक किया, हम चले जाते हैं कर्सर इफेक्ट पे। यहाँ पे जाकर यहाँ पे आपको कर्सर को यदि आप कलर देना चाहते हैं अलग से तो इस तरह से दे सकते हैं। जैसे कि हम जो भी कलर सेलेक्ट करके उठा के इसमें रखना है और येलो है तो येलो की जगह पे आप जो भी कलर ब्लू वगैरह देना चाहते हैं आप इस तरह से दे सकते हैं। इसका साइज कम या ज़्यादा रख सकते हैं। कर्सर के स्केल को यदि कर्सर आपको बड़ा रखना है, मान लीजिए कि जैसे कर्सर पॉइंट है ये, आपको ये दिख रहा होगा यहाँ पर, देखिए ये कर्सर पॉइंट है और इसको आपको साइज छोटा रखना है बड़ा रखना है, बाद में भी आप सेट कर सकते हैं। ओपेसिटी कितना रखना है आप ये भी, इसे भी बाद में सेट कर सकते हैं, ठीक है। मतलब कि कर्सर से आपको पूरा ऑप्शन मिल जाता है। यदि आप लेफ्ट क्लिक कर रहे हैं तो कैसा इफेक्ट हो, मान लीजिए कि हम यहाँ से एक ब्लू वाला को हटा देते हैं, डिलीट कर देते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर क्लिक कर रहे हैं, देखिए जैसे क्लिक करते हैं यहाँ पर प्ले करते हैं वीडियो को, यहाँ से इसका ऑडियो पहले हम यहाँ से बंद कर लेते हैं, नहीं तो आवाज़ आएगा। हम यहाँ से वीडियो को प्ले करते हैं, देखिए क्लिक किए, देखिए यहाँ पर क्लिक किए तो रेड इफेक्ट आ रहा है, देखिए यहाँ पर रेड इफेक्ट आ रहा है। तो इस तरह से आप जब भी क्लिक करेंगे तो इफेक्ट आपका शो करेगा। वो इफेक्ट किस कलर में हो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। उसके बाद में आप चाहते हैं कि आवाज़ आए, जब भी आप क्लिक करें तो आवाज़ आए, तो इस तरह से आप इस इफेक्ट को अप्लाई करते हैं अपने टाइमलाइन में, तो जब भी आप क्लिक करेंगे जहाँ जहाँ भी स्क्रीन पे आपको अलग से एक साउंड सुनाई देगा। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर काफ़ी ऑप्शन मिल जाता है, आप अपने कर्सर को अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं, अपने हिसाब से इफेक्टिव कर सकते हैं। उसके बाद में सेकंड ऑप्शन मुझे मिलता है जो सबसे बेस्ट ऑप्शन लगता है जूमिंग का। आप यहाँ पर जाएंगे एनिमेशन पे, ठीक है, एनिमेशन पे मान लीजिए कि मैं यहाँ पर पीछे आता हूँ थोड़ा सा, और मैं यहाँ से सबसे पहले यहाँ से इंसर्ट पे जाता हूँ और यहाँ पर मैं शेप को सेलेक्ट कर रहा हूँ। अब मुझे इस एरिया को जूम करना है तो मैं सिंपल यहाँ से क्लिक करके इस एरिया पे जाऊँगा और यहाँ से ऐसे सेलेक्ट कर लूँगा, ठीक है। इस तरह से अपने आप सेलेक्ट कर लूँगा, अपने आप उस एरिया को जूम कर देगा और नीचे टाइम लाइन में इफेक्ट अपने आप अप्लाई हो जाएगा, मुझे कुछ करने की जरूरत नहीं है। मैं यहाँ से प्ले करूँगा। अब मुझे इस एरिया को जूम करना है तो मैं यहाँ से उठाकर सीधे इस एरिया के पास लेके चला जाऊँगा, ठीक है। फिर से यहाँ से प्ले करना है, अब मुझे जूम आउट करना है तो स्केल टू फिट कर दूंगा या फिर अपने हिसाब से यहाँ पर ऐसे सेलेक्ट कर लूँगा कि हमें कितना आउट रखना है। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप अपने हिसाब से अपने स्क्रीन को जूम आउट जूम इन वगैरह कर सकते हैं और अब इफेक्ट अपने आप अप्लाई होता जाएगा। अब हम यहाँ से प्ले कर लेते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स जो तीसरा ऑप्शन ज़्यादा अच्छा लगता है वो है ऑडियो इफेक्ट। ऑडियो इफेक्ट में आप यहाँ से नॉइस रिमूव काफ़ी ईजी से कर सकते हैं। बस क्लिक कीजिए, उठाकर यहाँ पर ड्रॉप कीजिए। यहाँ से फ्रेंड्स अपने नॉइस का डिटेल जैसे कि सेंसिटिव और अमाउंट को अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं कि आपको कितना नॉइस को रिमूव करना है। उसके बाद भी बहुत सारे फीचर्स हैं फ्रेंड्स, आप अपने कलरिंग वगैरह भी सेट कर सकते हैं, ट्रांजिशन वगैरह लगा सकते हैं, एनिमेशन, मतलब कि एक तरह से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिए यदि चाहे तो इंस्टाग्राम हो, फेसबुक हो या फिर यूट्यूब हो, वीडियो अपलोड करने के लिए काफ़ी अच्छा software है। आप काफ़ी अच्छे तरीके से अपने मतलब कि अपने वीडियो को डिज़ाइन कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं।
और जो सबसे बढ़िया जो ऑप्शन मुझे जो सब सबसे अच्छा फीचर्स है फ्रेंड्स वो है कि ये software कम हल्का कंप्यूटर पे भी रन कर जाता है। साथ ही फ्रेंड्स इसमें शेयरिंग का मतलब कि एक्सपोर्ट करने का, रेंडरिंग करने का ऑप्शन में बस आपको शेयरिंग पे जाइए, लोकल फाइल पे जाइए और जिस फाइल में भी आप सेव करना चाहते हैं, एम पी फोर में करना चाहते हैं, कस्टम प्रोडक्ट, प्रोजेक्ट प्रोडक्शन में करना चाहते हैं, कर सकते हैं। तो आप जैसे एम पी फोर में करना है, फोर करके आप नेक्स्ट करके बस सिंपल आप फिनिश कर दीजिए, जल्दी फटाफट रेंडरिंग हो जाएगा। रेंडरिंग भी इसका काफ़ी अच्छा है, काफ़ी फास्ट है।
तो फ्रेंड्स ये जो software है camtasia काफ़ी आसानी से आपके सिस्टम पे रन कर जाता है। ज़रूर नहीं कि बहुत ज़्यादा आपका हैवी सिस्टम हो, बहुत जिसमें ज़्यादा ग्राफिक हो, ज़्यादा रैम हो तो ही ये काम करता है। नॉर्मल आप आई फाइव कंप्यूटर पे, नॉर्मल आपके कंप्यूटर में दो जी बी ग्राफिक है तो काफ़ी अच्छे से रन कर जाता है। कम से कम आपका छः से आठ जी बी रैम हो और दो जी बी ग्राफिक हो, इतना तो नॉर्मल है। तो इतना भी आपका काफ़ी अच्छा, मतलब काफ़ी आसानी से आप इस पर रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, एडिटिंग भी कर सकते हैं। तो बहुत हैवी software का ज़रूरत नहीं है। यदि आप screen recording का सिर्फ काम करते हैं तो आप अपना सिलेबस वगैरह बनाते हैं screen recording करके, तो ये software काफ़ी बेहतर है। मैं इसका कोई प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ फ्रेंड्स, मैं खुद आप देखिएगा मेरे सारे वीडियो उठा के देख लीजिए। यदि आपको वीडियो में कहीं ना कहीं दिख जाएगा कि मैं कौन सा software, क्योंकि नीचे टास्क बार पर तो दिखता ही है, तो आप देख सकते हैं कि मैं काफ़ी समय से इसी software का यूज़ कर रहा हूँ और इसका मैं प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ। वास्तविक software अच्छा है, आप एक बार यूज़ करके देखिए, बाकी आपकी मर्जी। तो फ्रेंड्स बताइए कि आप लोगों को यह वीडियो कैसा लगा। यदि अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया करके इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स आपको इस चैनल पे यूट्यूब के बारे में, थंबनेल के बारे में, वीडियो एडिटिंग के बारे में, वीडियो मिक्सिंग के बारे में और भी लेटेस्ट अपडेट इस चैनल पे मिलता रहेगा। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।